Hello friends, welcome to Surprise Online Learning Center. My name is ANKITA DUBEY and I am a tutor of your subject accounts. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज हम शुरुआत करेंगे 11th स्टैंडर्ड की अकाउंट से। तो 11th स्टैंडर्ड में आपको कितने चैप्टर्स हैं ये मैंने आपकी सुविधा के लिए लिखे हैं। फर्स्ट चैप्टर हो गया आपका इंट्रोडक्शन टू accounting, सेकंड आ गया theory base of accounting, third chapter है recording of transactions 1 and then fourth chapter है आपका recording of transaction 2, six fifth chapter है आपका bank reconciliation statement, six chapter है trial balance and rectification of errors, seventh chapter है depreciation provision and reserve, eighth chapter है बिल ऑफ एक्सचेंज। तो इतने चैप्टर्स आपको स्टडी करने हैं 11th वालों को, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे कि अकाउंट्स है क्या, एग्जैक्टली accounting में होता क्या है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि accounting का मतलब होता है लेखांकन, यानी अंकों का लेखन, अंकों को लिखना। तो accounting मतलब अंकों को लिखना। जैसे कि आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं कि जब आपकी मम्मी कोई सामान खरीदती है या कोई भी वस्तु खरीदती है तो वो अपनी एक पर्सनल डायरी मेंटेन रखती हैं। उस डायरी में वो उस सामान को खरीदती हैं और कितने में खरीदती हैं इसे तुरंत नोट करती हैं। तो या अगर वो नोट नहीं कर सकती हैं तो वो उसी वक्त आपसे कहती हैं कि आप उसे नोट कीजिए। जैसे कि समझिए आपकी मम्मी ने सब्ज़ी ली है पचास रुपए की, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि आपकी मम्मी ने सब्ज़ी ली पचास रुपए की, ठीक है। यहाँ आपकी मम्मी ने ली सब्ज़ी और कितने में ली, पचास रुपए में, ठीक है। अब आपकी मम्मी ने सब्ज़ी पचास रुपए में ली, ये आपको नोट करने को उन्होंने बता दिया, ठीक है। जब सब्ज़ी आपकी पचास रुपए की नोट हो गई, इसके बाद वो जब कुछ और सामान लेती हैं तो वो इसमें और ऐड करते जाती हैं, ठीक है। इसमें आपसे कहेंगी कि आप और ऐड कर दीजिए, और उसके बाद एंड में जब वो ऐड करके ये सारे सामानों की टोटल करती हैं तो जितने भी अमाउंट आती है, जो भी अमाउंट आपकी टोटल आती है वो उसे मेंटेन करती रखती हैं। इस चीज़ को हम accounting कहते हैं। सेम ऐसी ही प्रोसेस कंपनियों में भी होती है। जैसे कंपनी को एक पर्टिकुलर अमाउंट दी जाती है और उस अमाउंट को वो कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, कहाँ कहाँ खर्चे करते हैं, उन चीज़ों को मेंटेन करना, रिकॉर्ड करना, इसी प्रोसेस को accounting कहते हैं। तो अकॉर्डिंग टू द, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डेफिनेशन यानी कि परिभाषा जो दी है accounting की, वो मैं आपको दो टाइप्स की परिभाषाएं समझा रही हूँ, जो आपको ईजी लगे आप वो लिख सकते हैं। अकॉर्डिंग टू द, सबसे पहली परिभाषा है according to the committee of terminology of American Institute of classified public account. ये, ये जो डेफिनेशन है वो अमेरिकन इंस्टीट्यूट ने दी है। यहाँ पे देखिए definition, accounting is the art of recording, classifying, summarising in a significant manner and in terms of money. Accounting is the art of recording, classifying, summarising in a significant manner and in terms of money. यानी कि मनी को, जो पैसे हैं, यानी मनी यानी पैसे को रिकॉर्ड करना, क्लासीफाई करना, समराइज करना इन अ सिग्निफिकेंट मैनर, यानी एक सिस्टमेटिक प्रोसेस में उसको रिकॉर्ड करना इस प्रोसेस को accounting कहा जाता है। तो ये जो डेफिनेशन है ये अमेरिकन इंस्टीट्यूट ने दी है। इसके आगे जो डेफिनेशन दी है वो भी मैं आपको समझाती हूँ। वो है according to Bierman and Durbin. इन्होंने ये परिभाषा दी है accounting की। Accounting may be defined as identifying, measuring, recording and communicating of financial information. अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जैसे आपकी मम्मी ने सब्ज़ी खरीदी है पचास रुपए की, ये देखिए सब्ज़ी ली है पचास रुपए की, ठीक है। अब इस इंफॉर्मेशन को आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई किया जाता है और उसके बाद आप मेजर करते हैं, उसके बाद उसे रिकॉर्ड करके कम्युनिकेट करते हैं। यही इसी प्रोसेस को इन्होंने आपको परिभाषा बना के दिया है। जैसे कि देखिए accounting में भी defined as identify, measuring, recording and communicating of financial information. ये हो गई परिभाषा। उसके बाद हम आते हैं कंपोनेंट्स ऑफ बेसिक accounting. तो कंपोनेंट्स मतलब उसके पार्ट्स कितने होते हैं। तो सबसे पहला पार्ट है रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग यानी कि जो आपके पास फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है उसे रिकॉर्ड करना या मेंटेन करना, कहीं ना कहीं उसे नोट डाउन करना। फिर आता है सेकंड समराइजिंग। समराइजिंग मतलब जो जिस चीज़ के बारे में आपने पहले रिकॉर्ड किया है उसी चीज़ को समराइज़ करना, यानी कि उसके बारे में विश्लेषण करना। फिर आता है रिपोर्टिंग। जि जो चीज़ें आपने विश्लेषित की हैं उसकी एक रिपोर्ट तैयार करनी होती है, प्रतिलेख तैयार करनी होती है, उसे कहा जाता है रिपोर्टिंग। इसके बाद आता है एनालाइजिंग। एनालाइजिंग मतलब टू स्टडी, यानी कि इन तीनों कंपोनेंट्स के बाद जो लास्ट में आता है एनालाइजिंग, उसका मतलब होता है स्टडी। जो आपने रिपोर्ट तैयार की है उसके बारे में स्टडी करना कहलाता है एनालाइजिंग। तो ये चारों जो हैं कंपोनेंट्स ऑफ बेसिक accounting होते हैं। ये तो आपकी बेसिक नॉलेज हो गई। फिर आते हैं टाइप्स ऑफ अकाउंट्स पे। तो टाइप्स ऑफ अकाउंट्स में आता है सबसे पहले पर्सनल अकाउंट। देखिए यहाँ मैंने लिख रखा है पर्सनल अकाउंट, और फिर आता है आपका सेकंड रियल अकाउंट, और थर्ड आपका आता है नॉमिनल अकाउंट। इन इसके बारे में हम आप डिटेल में आपको बताएंगे। सबसे पहले हम देख लें कि रूल क्या है। पर्सनल अकाउंट का रूल है डेबिट the receiver, repeat करूंगी, debit the receiver and credit the giver. ये रूल होता है। ये रूल आपको जब तक आप अकाउंट्स कंटिन्यू करेंगे, जहाँ तक आप स्टडी करेंगे अकाउंट्स के बारे में, आपको ये रूल हमेशा याद रखना है। फिर आता है रियल अकाउंट। रियल अकाउंट का रूल है debit what comes in and then credit what goes out, ठीक है। उसके बाद आता है नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट का रूल होता है डेबिट ऑल एक्सपेंसेस और लॉसेस, क्रेडिट ऑल इनकम और गेन्स। तो ये तीनों रूल आपको जब तक आप अकाउंट्स कंटिन्यू करेंगे तब तक आपको ये तीनों रूल फॉलो करने हैं। मैं एक बार फिर से रूल्स बता देना चाहती हूँ। पर्सनल अकाउंट का रूल होता है debit the receiver and credit the giver, और रियल अकाउंट का रूल होता है debit what comes in, credit what goes out, and then nominal account का रूल होता है डेबिट ऑल एक्सपेंसेस और लॉसेस, क्रेडिट ऑल इनकम्स और गेन्स। मुझे पता है आपको debit, credit, receiver, giver and एक्सपेंसेस, लॉसेस, इनकम और गेन्स, इन सारी चीज़ों को समझने में दिक्कत होती होगी। फिर आगे के वीडियो में हम आपको ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं, बेसिक नॉलेज जैसे कि डेबिट क्या है, रिसीवर क्या है, क्रेडिट क्या है, गिवर क्या है और एक्सपेंसेस क्या होते हैं, लॉस क्या है, इनकम क्या है, गेन क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको डिटेल में नॉलेज देंगे। फ़िलहाल आप बस ये जो चीज़ें मैंने दी है आप इसे नोट डाउन कर लिए, इसके बारे में स्टडी कीजिए। कोई भी कोई भी प्रॉब्लम्स होंगी मैं आपको आगे के वीडियो में कंटिन्यू करूँगी।